मैं है कमिंट सर तुम इधर आऊ न गरा ये सर हर रोज अपने टीचर से मारक आते हो लिकर इतने ही टीख हो हरकताब का सबुग यार भी कर लेते हो लिखे भी लेते हो लिकर मतालिया पाकिस्तान का क्यों नहीं लिखते ऐसे क्या वज़ा है तुम गर से मतालिया पाकिसान का सब्से क्यों नहीं लिखिया लाते क्योंके सर मैंने किताब में जो कुछ भी पढ़ा है उस पर मुझे यकीन नहीं आया और इसलिए मैंने मतालिया पाकिस्तान को हाथ लगाना छोड़ दिया है तु यह क्या बात हुई तुम्हें किताब में लिखा हुआ पर जिकीन क्यों नहीं आया क्योंकि सर मैंने जो किताब में लिखा हुआ देखा है अपने इर्दगिर्ड अपने इर्दगिर्ड उसकी है कीकत को तलाश नहीं कर पाया तुम्हारी बात का क्या मतलब है सर किताब में लिखा है कि मेरा मुल्क एक अमीर और खुशहाल मुल्क है लिकिन हमारा गर तो मट्टी से बना है मेरे कपड़े, मेरा बस्ता, मेरी फीज, मेरी किताबे हता कि स्कूल के खराजात पूरे करने के लिए कि फंड भी खेराती अधारों की तरफ से माईया की जाते हैं और तो और मेरे अबा रात को रोते हुए मेरी अमी से कह रहे थे कि वो बैरूनी मुल्क चले जाएंगे पैसा कमाने के लिए क्योंकि इस मुल्क में गरिपी और भूख के सिवा और कुछ नहीं सर जी और किताब में लिखा है कि मेरा मुल्क तेल और गैस जैसी दौलत से माला माल मुल्क है लिकिन हमारे घर तो ना तेल है और ना ही गैस मेरी अम्मा तो आज भी लकडियों पर खाना पकाती है और किताब में लिखा है कि मेरा मुल्क अमन और सलामती का अलम बरदार है लेकिन मैंने आज तक कोई खैर की खबर नहीं सुनी अमन सलामती को अमलन किताब से बाहर नहीं देखा अबे कुछ दिन पहले हमारे हमसाई के घर चोरी हो गई और उनके एक बेटे को गोलिया मार कर भाग गए चोर और किताब में लिखा है कि मेरा मुल्क बहादरी और इनसानी तहजीब का गहवारा है मगर मेरे जहन में एक सवाल गूम रहा है कि मेरा मुल्क अभी तक गहवारे में क्यों है जबके दूसरे हमसे आगे बढ़ गए इसी तरह किताब में ये भी लिखा है कि मुल्क में बसने वाले तमाम शहरी हकुको फ्राइज में पराबर है लेकिन मैं बहसियत इंसान या इस मुल्क का शहरी होने के नाते अभी तक अपने बनेयादी हकुक से महरूम हूँ क्योंके कल जब मैं स्कूल से